हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे India women versus UAE women के बीच जो मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की टिप्स शेयर होने वाली है। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट है, बट उससे पहले इसे ज़रूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है, आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो वेन्यू रहेगा same ground, Sylhet outer cricket stadium Sylhet में मैच रहने वाला है। एक्सपेक्टेड स्कोर 180 के ऊपर देखने को मिलेगा और इंडिया पहले बैटिंग करती है और 100 मतलब 100 के नीचे देखने को मिलेगा और यूएई की टीम पहले बैटिंग करती है। टीम कौन सी जीतेगी? डेफिनेटली इंडिया की टीम जीतेगी। और इन्वेस्टमेंट अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, बट मैं बोलूँगा कि इस मैच में थोड़ा इन्वेस्टमेंट को आ, क्योंकि लास्ट मैच में टीम ने आपने देखा होगा टीम ने एक्सपेरिमेंट किया, क्योंकि जो मलेशिया की टीम थी वो बहुत वीक थी। जो मलेशिया की इंटरनेशनल रैंकिंग थी कल उस वो 25 है और जो आज मैच है जिनका यूएई का उनकी 14 है। तो कहीं ना कहीं कल से जो स्ट्रॉन्ग टीम रहेगी थोड़ी सी आज यहाँ पे यूएई की, तो शायद इंडिया कुछ अपने मेन प्लेयर्स को वापस बुला ले और फिर जो प्रॉपर बैटिंग ऑर्डर रहता है शायद वो आपको देखने को मिल सकता है। तो ये चीज़ देखने को मिलेगी और टॉस के बाद ही पता चल पाएगा, लाइनअप के बाद ही पता चल पाएगा कि टीम क्या लाइनअप खिला रही है। तो इसलिए बोलूँगा इन्वेस्टमेंट थोड़ा मीडियम ही करना, बाकी क्योंकि कल की तरह आपको पता होगा कि बैटिंग ऑर्डर चेंज किया था, जो लास्ट मोमेंट में आपको उन्हें बता दिया था कि मेघना ओपनिंग कर रही है कंफर्म। तो अगर जिन्होंने चेंज किया होगा तो वन साइड विन किया होगा, इसलिए बोलता लास्ट तक एक्टिव रहो और इसलिए टेलीग्राम पर जुड़ने का आपको फ़ायदा भी रहता है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे, और यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे फॉर्मेट है टी ट्वेंटी का। पंट पिक्स मतलब अगर मेन प्लेयर तो सबको पता ही है कौन कौन से, बट अगर आज फिर भी टीम आज भी एक्सपेरिमेंट करती है और किन प्लेयर्स को आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना अगर ये खेलते हैं, जिसमें है गायकवाड़, किरण नवगिरे और यहाँ पे है मेघना सिंह जो बॉलर है। ध्यान रख के चलना, इन तीनों पे ध्यान रखना अगर ये तीनों प्लेइंग इलेवन में दिखते हैं तो। duo के पिक्स जो रहने वाले इस मैच है वो रहेगी राधा यादव और राजेश्वरी गायकवाड़। और बाई के पिक्स आफ्टर लाइनअप ही बता पाऊंगा क्योंकि टीम का भी पता नहीं क्या लाइनअप के साथ टीम जाएगी। बाकी वेदर क्लाउडी रहेगा तो बादल देखने को मिलेंगे। बाकी लास्ट दो मैच अभी तक टीम खेली है, दोनों के दोनों मैच विन करे हैं, एक मलेशिया के अगेंस्ट और एक श्रीलंका के अगेंस्ट। और पहले मैच में डेढ़ सौ स्कोर किया था, दूसरे मैच में एक सौ इक्यासी। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन टीम की क्या रहने वाली है, स्मृति मानधना आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएगी, जिसने पहले मैच में छः रन मारे, लास्ट मैच में बाहर बिठाया था। और इंपॉर्टेंट रहेगी अगर प्लेइंग इलेवन में आती है, अगर प्लेइंग इलेवन में आएगी तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की पिक बनेगी।
तो इसलिए मंदना आएगी तो हमारी टीम डिफरेंट हो जाएगी और कैप्टनसी और कैप्टनसी की पिक भी रहेंगे। और बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे है Shafali Verma, leg spin bowler है और आउट ऑफ फॉर्म चल रही है, क्योंकि कल भी जो मैच हुआ था मलेशिया के अगेंस्ट वो भी काफ़ी वीक टीम थी, तो वहाँ भी आ, बहुत अच्छी टच में नज़र नहीं है, सिर्फ छियालीस रन कर पाई। अगर अपनी प्राइम फॉर्म में आए तो कहीं ना कहीं सेंचुरी कर सकती थी, बट फॉर्म इतनी बुरी चल रही है कि वहाँ भी अच्छा स्कोर नहीं कर पाई। तो इसलिए कहीं ना कहीं हो सकता है कि आ, आज वाले मैच में खिलाएंगे तो बट उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, बट स्टिल लेके जाएंगे क्योंकि यूएई की टीम भी उतनी स्ट्रांग नहीं है जितनी इंडिया की स्ट्रांग है। बाकी जमाइमा और अभी तक दो मैच की परफॉर्मेंस रही है और इंग्लैंड टूर भी बेकार रहा था अभी जब इंग्लैंड से इंडिया आ रही है। बाकी है जमाइमा रॉड्रिक्स, पहले मैच में छिहत्तर मारे, लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आने दी क्योंकि बाकी प्लेयर्स को अपॉर्चुनिटी दी ताकि वो आगे वाले मैचेस के लिए फॉर्म में आ सके, तो मैं रॉड्रिक्स को कल मौका नहीं मिला बैटिंग का, पहले मैच में छिहत्तर मारे। बाकी कौर ने भी अपने आप को कल डिमोट करा था और यहाँ पे बैटिंग करने नहीं आई ताकि नीचे जो बाकी प्लेयर्स हैं उनको मौका मिले। तो हो सकता है अगर ज़्यादा मेन प्लेयर नहीं खेलते तो आज फिर कल की तरह बाकी प्लेयर्स को मौका मिल सकता है, नहीं तो फिर आज थोड़ी यूएई की रैंकिंग अच्छी है तो शायद अगर टीम अगर प्रॉपर बैटिंग ऑर्डर के साथ तो ये बैटिंग ऑर्डर देखने को मिल सकता है। बाकी हरमनप्रीत कौर की फॉर्म बहुत बढ़िया चल रही है, अभी रिसेंट में इंग्लैंड में सेंचुरी लगा के आ रही है, part time off spin bowling भी कर लेते जब जरूरत पड़ती है। बाकी डी हेमलता का इंग्लैंड टूर एक दो मैचेस, एक मैच में मौका मिला था, वहाँ अच्छी परफॉर्मेंस की थी। और एशिया कप के पहले मैच में श्रीलंका के अगेंस्ट तीन विकेट ली, तेरह not out मारे। लास्ट मैच में दस not out मारे, बॉलिंग नहीं करने का मौका मिल पाया क्योंकि पाँच ओवर ही हो पाए थे और डीएल मेथड की वजह से मैच का रिजल्ट आ गया था, तो इसलिए बाकी प्लेयर्स को, बॉलर्स को मौका करने का मौका ही नहीं मिला। बाकी है ऋचा घोष, जिसको कल फर्स्ट ऑन बैटिंग करने का मौका मिला क्योंकि आगे के मैचेस के लिए फॉर्म में आना जरूरी है, तो कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी मिली ऊपर जाके बैटिंग करने का और तैंतीस not out मारे ऋचा घोष ने। विकेट कीपर है और राइट हैंड बैट्समैन है, काफ़ी अच्छी पावरफुल हिटर है। बाकी यहाँ पे है दीप्ति शर्मा जो इंडिया की मेन ऑलराउंडर है, बैटिंग नहीं आ पाई लास्ट मैच पर, तीन ओवर में एक विकेट लिया, उससे पहले चार ओवर में दो विकेट लिया, बैटिंग से एक not out मारा। कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी आप दीप्ति शर्मा के साथ जा सकते हो, इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाली है। बाकी पूजा वस्त्रकार के बारे में अगर बात करें, राइट हैंड बैट्समैन है, फास्ट बॉलर है, तीन ओवर दो विकेट, बैटिंग से एक रन मारा है। और वैसे इंग्लैंड टूर उतना अच्छा रहा नहीं बट और ये कॉमनवेल्थ गेम्स भी गए थे उसमें भी इतनी अच्छी फॉर्म में नहीं था, बट श्रीलंका अगेंस्ट फिर भी दो विकेट निकाले, पावरफुल हिटर है, हिटिंग अच्छी कर लेती है और साथ ही साथ बैट बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूट करके देगी, मीडियम फास्ट बॉलर है। स्नेह राणा चार ओवर जीरो विकेट पहले मैच में, लास्ट वाला मैच नहीं खेली थी और अच्छी ऑलराउंडर है। दीप्ति शर्मा के बाद देखा जाए इंडियन टीम में तो कहीं ना कहीं आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना स्नेह राणा को अगर प्लेइंग इलेवन में आती है। बाकी यहाँ पे अगर बात की जाए तो राधा यादव <clears throat> कल वाले मैच में खेली, आठ रन मारे, बॉलिंग का मौका नहीं मिल पाया क्योंकि मैच पूरा नहीं हो पाया था। बाकी यहाँ पे पहले मैच में तीन ओवर में एक विकेट लिया, left arm orthodox spin bowler है। बाकी रेणुका सिंह बहुत अच्छी फॉर्म में चल रही है। बाकी पहला मैच जो गया था उसमें दो ओवर डाले जहाँ विकेट तो नहीं मिल पाया, बट ध्यान रख के चलना इंपॉर्टेंट बनी क्योंकि अभी इससे पहले कॉमनवेल्थ गेम में दो बार चार चार विकेट निकाले, अभी इंग्लैंड के लिए, इंग्लैंड के अगेंस्ट वनडे मैच खेल के आ रही है, वहाँ चार चार विकेट निकाले, तो अच्छी फॉर्म में चल रही है और पावर प्ले में दो तीन विकेट ईजिली निकाल लेती है। होता क्या है कि अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है और रेणुका खेलेगी तो मैं शायद कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी रेणुका सिंह को कर सकता हूँ। बाकी यहाँ पे डेथ ओवर से आपको रेणुका सिंह और दीप्ति शर्मा अगर इंडिया अपनी full full fledged batting order के साथ जाएगी और फुल फ्लैश टीम के साथ जाएगी तो बेंच में यहाँ पे हो सकती है, क्या पता आज गायकवाड़ को मौका ना मिले, दो ओवर डाले एक विकेट लिया कल वाले मैच में, left arm orthodox spin bowler है। भाटिया विकेट कीपर है, ऋचा घोष को मौका मिला तो इसलिए चांस नहीं बन पाएगा। सिमरन दिल बहादुर एक ऑलराउंडर है, फास्ट बॉलिंग प्लस बैटिंग कर लेते हैं। बाकी यहाँ पे मेघना सिंह को कल मौका मिला पर पूरा ओवर भी नहीं कर पाई थी, तीन या चार बॉलिंग की थी, बाकी रेन आ गई थी। बाकी अगर खेलती हैं तो मैं ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करूंगा। बाकी किरण नवगिरे पर ध्यान रखना, अगर आज की तरह टीम कल की तरह टीम आज भी एक्सपेरिमेंट करती है तो हो सकता है कि आज यहाँ पे नवगिरे से ओपन या फर्स्ट डाउन बैटिंग करने का मौका मिले और बहुत ही डेंजरस बैट्समैन है, आपने वुमेन आईपीएल में खेलते हुए देखा भी होगा और इकहत्तर रन की इनिंग खेली थी I think आसपास, और अगर देखा डोमेस्टिक सर्किट में बहुत डेंजरस बैट्समैन में काउंट होती है, तो इसलिए ग्रैंड लीग पिक। और बाकी कल मेघना को ओपनिंग करने का मौका मिला, 69 स्कोर किए, ध्यान रख के चलना, दोनों ही पावरफुल हिटर है मेघना और नवगिरे। इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए जो रहने वाले वो रहेंगे यहाँ पे अगर प्रॉपर लाइनअप मंदना, रॉड्रिक्स, कौर और वर्मा को ले सकते हैं कि यूएई की टीम इतनी स्ट्रांग नहीं इसलिए हेमलता, दीप्ति, बॉलिंग में रेणुका और यादा, ये तो इंपॉर्टेंट बनेंगे। बाकी बेंच में ग्रैंड लीग के में जरूर ट्राई करना है इनको। अब यूएई की टीम के बारे में अगर बात की जाए तो मैं बता चुका हूँ उनकी जो रैंकिंग है वो 14 है और जो मलेशिया की कल थी 25, तो इसलिए कहीं ना कहीं थोड़ी सी आज हो सकता है कि इंडिया उतना लाइट ना ले और यहाँ पे हो सकता है कि आज ठीक ठाक टीम अपनी खिलाए। बाकी यहाँ पे पहले मैच में डीएल मेथड की वजह से चौवन पे सात था और ये मैच हार गए थे श्रीलंका के अगेंस्ट I think. बाकी इनके लिए जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहेगी वो है ईशा ओझा रोहित, जो कि इंपॉर्टेंट रहने वाली है। और पहले ही पहले मैच में चार रन मारे, दो ओवर में कोई विकेट नहीं मिला, बट ध्यान रखना टीम की मेन ऑलराउंडर है। पांच मैच में नब्बे रन बना चुके हैं और तीन विकेट लिए अपने लास्ट पांच मैच में, ध्यान रखना। और इससे पहले एक सेंचुरी भी स्कोर कर चुके हैं टी ट्वेंटी में। इंडियन ही प्लेयर है, ध्यान रख के चलना, इंडिया के डोमेस्टिक सर्किट में शायद खेल चुके हैं और शायद मुंबई के लिए या फिर महाराष्ट्र कहीं के लिए खेलती है, पर कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट बनेगी आपके लिए यहाँ पे रोहित। बाकी है त्रिता सतीश के बारे में अगर बात की जाए तो पांच मैच एक सौ तीस रन स्कोर किए और अच्छी फॉर्म में, और विकेट कीपिंग भी करके तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट मिलेंगे और अच्छी फॉर्म में पहले मैच में उन्नीस रन मारे। कविशा इगोदेज के बारे में बात की जाए तो ये भी अच्छी फॉर्म में पांच मैच अट्ठारह रन जीरो विकेट और बैटिंग में तीन रन मारे हैं। तो इनके जो टॉप थ्री है वो अच्छे फॉर्म में लास्ट पांच मैचेस से देखा जाए तो, इसलिए इनको कंसिडर करना टीम में। बाकी एन चेरियात के बारे में बात की जाए तो चार बासठ और नौ इंपॉर्टेंट नहीं है। खुशी शर्मा जो है पांच मैच में इकतालीस रन बनाए लास्ट के और चार विकेट भी लिए, तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से बराबर कंट्रीब्यूशन रखा है। पहले मैच में दो रन मारे जहां एक ओवर डाला विकेट नहीं मिला, बहुत लोग इग्नोर करेंगे बट अब ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, पास्ट के पांच मैच का रिकॉर्ड अच्छा है। छाया मुगल जो कैप्टन है उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, लास्ट पांच मैच में चालीस रन मारे कोई विकेट भी नहीं मिला है और लास्ट मैच में भी सात रन मारे जहां दो ओवर डाला कोई विकेट नहीं मिला, तो फॉर्म में नहीं है बट कैप्टन है तो जीएल में ट्राई कर सकते हो, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगी। बाकी समेरा धन धन्नाधारी का अच्छी फॉर्म में, लास्ट मैच में दो विकेट निकाले, बैटिंग से आठ रन मारे, उससे पहले भी पांच मैच में इकतीस रन बनाए, छह विकेट लिए, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, इंपॉर्टेंट टीम में मिस मत करना। प्रियांजलि जैन पांच मैच ग्यारह रन इंपॉर्टेंट नहीं है। वी महेश को ले लेना, पांच मैच में ग्यारह रन पांच विकेट और लास्ट मैच में तीन विकेट निकाले।
बाकी है इंदुजा नंद कुमार पाँच मैच तीन रन चार wicket, okay okay but grand league में ट्राई करोगे तो बेटर रहेगा, स्मॉल लीग के लिए सेफ नहीं है। सुरक्षा कोटे चार मैच दो रन एक विकेट, लास्ट मैच चार ओवर में एक विकेट लिया, थोड़ा इग्नोर करके जाऊंगा मैं। डेथ ओवर्स में यहाँ पे गौर, धरनीधारिका और यहाँ पे महेश आपको बॉलिंग करते हुए नजर आने वाली हैं। और महिका गौर को कल लास्ट मैच में मौका मिला था, जहाँ ये कौन से डाउन पे खेली थी, आ, चार ओवर में तीन विकेट लिए थे और ध्यान रख के चलना, तो इसलिए कंसीडर कर सकते हो गौर को। बाकी यहाँ पे है रितिका रजित, और वैसे देखा जाए तो इससे पहले चार मैच सिर्फ दो ही विकेट लिए हैं, दो मैच एक रन जीरो विकेट। रनीता रजित चार मैच एक रन एक विकेट। बाकी यहाँ पे ऋषिन था, लावण्या केनी के स्टैट्स ही हैं। बाकी नीचे और कोई इतनी इंपॉर्टेंट है सिवाय महिका गौर के। इंपॉर्टेंट जो आपके लिए रहने वाली है वो रहेंगे यहाँ पे एक दो तीन चार, कैप्टन को ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, पाँच छः, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है एक महिका गौर को आप कंसीडर कर सकते हैं उनकी टीम से। फिलहाल मैंने आपको एक ही स्मॉल लीग की टीम दूंगा, ये मैंने ग्रैंड लीग की टीम कोई ज्वाइन नहीं करी है, सिर्फ मैंने ऐसे पहले से ज्वाइन कर लिया ताकि लीग फुल हो जाए तो फिर मैं रहे, तो मैंने ऐसे ज्वाइन करी है। बट आपको सिर्फ स्मॉल लीग की टीम दे रहा हूँ, ग्रैंड लीग की टीम इसलिए नहीं दे रहा क्योंकि मुझे खुद नहीं पता कि टीम क्या बैटिंग ऑर्डर खिलाएगी, तो वो टॉस के बाद ही, तो लाइनअप के बाद ही पता चल पाएगा। इसलिए मैं आपको दो ग्रैंड लीग की टीम टेलीग्राम पे दे दूंगा और एक स्मॉल लीग की टीम दूंगा, ध्यान रख के चलना। बाकी स्मॉल लीग की टीम मेरे अकॉर्डिंग ये रहेगी। बाकी मेरी इन्वेस्टमेंट जो आपको पता है same as always vision eleven app पे रहेगी, तो आप भी इस ऐप में अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, काफ़ी अच्छी अर्निंग हो जाती है। लास्ट दो साल से खेल रहे हैं और काफ़ी अच्छे रिजल्ट रहा है, तो आप भी खेल सकते हो। इस ऐप में आपको फ़ायदा ये मिलेगा कि एंट्री फीस बहुत कम है और दूसरा फ़ायदा ये मिलता है एंट्री फीस के कम साथ साथ कि आपको कोई क्रेडिट का इशू नहीं आने वाला और काफ़ी बेनिफिट्स हैं। तो डेफिनेटली आप इस ऐप में खेल सकते हो। इस ऐप का लिंक आप जब टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए सेम रहेगा, doctor D O C T O R. Refer code doctor डालोगे तो आपको फ्री का बोनस मिल जाएगा। दूसरा हमारे Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी ऐप में। तो रेफर कोड जरूर ध्यान से यूज़ कर लेना साइन अप करते हुए। बाकी मैंने ये टीम बनाई है, मैंने कल वाले मैच को सोच के बनाई, ध्यान रख के चलना। स्मृति मंधाना आएगी तो डेफिनेटली फिर हम मंधना के साथ जाएंगे और फिर हम रॉड्रिक्स के साथ जाएंगे, तो प्रॉपर हमारी बैटिंग ऑर्डर फिर ये हो जाएगी। तो ठीक है, मैं आपको जो टीम बना के ज़रा फिलहाल ये कल के अकॉर्डिंग दे रहा हूँ। हो सकता है मंधना आए और रॉड्रिक्स खेलते मैं दोनों के साथ जाऊँगा। तो फिलहाल कल वाले के अकॉर्डिंग मैंने लिया है यहाँ पे, और कौर को भी लेके जाऊँगा फिर मैं, अगर प्रॉपर अगर इंडिया बैटिंग ऑर्डर खिलाती है। मुझे लगता है कि आज खिलाना भी चाहिए। बाकी अगर देखा जाए तो मैंने ये टीम क्रिएट की है टेम्प्रेरी। और ईगो देज की जगह आप डेफिनेटली यहाँ पे अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है यूएई की, तो यहाँ पे गौर के साथ जा सकते हो। रीज़न क्या है कि गौर अगर यूएई की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो गौर तीन से चार ओवर कर सकते हैं, जहाँ एक आधा विकेट भी मिल सकता है, क्योंकि इंडिया की बॉलिंग अच्छी थी इसलिए अपोनेंट टीम का ईजिली रन स्कोर नहीं कर सकते। इसलिए अगर यूएई की टीम पहले बैटिंग करेगी तो मैं यहाँ पे ईगो देज के साथ जाऊँगा और बॉलिंग करेगी तो गौर के साथ जाऊँगा। तो ये चेंज मैं करूँगा।
बाकी मंद्रा और रॉड्रिक्स को मैं जरूर लूँगा अगर प्रॉपर टीम बैटिंग ऑर्डर के साथ जाती है, कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करती है। और कौर को भी, कौर को मैं तभी लूँगा अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगी। बॉलिंग इंडिया पहले करेगी तो फिर शायद उसके मैं कौर को नहीं लूँगा, क्योंकि अगर इंडिया का टॉप ऑर्डर ही चल जाएगा तो फिर शायद कौर की बैटिंग ना है, और मुझे लगता नहीं है कि कौर कोई बॉलिंग करने वाले, इसलिए कौर को इंपॉर्टेंस तभी है जब इंडिया पहले बैटिंग करे। सतीश के साथ क्यों, क्योंकि हो सकता है ऋचा घोष को आज फिर ऊपर प्रमोट करने का मौका ना मिले, तो इसलिए फिर नीचे आपको कैचिंग स्टंपिंग से ही पॉइंट देगी। मेन जो रहेगी सतीश, और सतीश अच्छी फॉर्म में भी है। बाकी दीप्ति को लिया है, ईशा रोहित इनकी सबसे बेस्ट बेस्ट ऑलराउंडर, इसलिए कहीं ना कहीं मैं इंपॉर्टेंट जरूर समझता हूँ। और मुगल को ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। बाकी अगर देखा जाए बॉलिंग सेक्शन में तो मैं कल वाले सारे बॉलर्स के साथ गया हूँ। आप यहाँ पे रेणुका सिंह आएगी तो मैं रेणुका सिंह के साथ जरूर जाऊँगा, आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ क्या कर सकती है। बाकी वी महेश आपके साथ एक अच्छी ऑप्शन है, या तो आप लोग ईजा रोहित को ड्रॉप करके वी महेश, बट मैं ईजा रोहित के साथ ही जा रहा हूँ। और एक और अच्छी ऑप्शन आपके पास है यहाँ पे, वो है खुशी शर्मा, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। लास्ट पाँच बजे इकतालीस रन और चार विकेट्स हैं। मेघना सिंह आती है तो ग्रैंड लीग की पिक। तो ये टेम्परेरी टीम सेव कर लेते हैं हम, ठीक है। तो ये मेरी टेम्परेरी टीम रही, कल मैच के अकॉर्डिंग टीम बनाई। बाकी फाइनल टीम आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे बताया। तो मिलते हैं फाइनल का टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।